गत चैंपियन gujarat titans ने युवा बल्लेबाज साई सुदर्शन के अर्धशतक की बदौलत Delhi Capitals के खिलाफ छह विकेट से शानदार जीत दर्ज की। 21 वर्षीय बाएं हाथ के बल्लेबाज ने घायल केन विलियमसन के नंबर तीन स्थान को भरने के दौरान 48 गेंदों में नाबाद बासठ रन बनाकर एक रन बनाकर गुजरात के चार विकेट के लक्ष्य का पीछा किया। शुरुआती गेम में चेन्नई सुपर किंग्स पर गुजरात की पांच विकेट की जीत के दौरान क्षेत्र रक्षण के दौरान दाएं घुटने में चोट लगने के कारण विलियमसन टूर्नामेंट से बाहर हो गए थे। David Warner की दिल्ली ने दूसरी बार बल्ले से बाजी मारी। वे राशिद खान तीन से इकतीस, मोहम्मद शमी तीन से इकतालीस और अल्जारी जोसेफ दो से उनतीस के नियमित अंतराल के साथ आठ से एक सौ बासठ तक सीमित थे। वार्नर ने सबसे ज्यादा सैंतीस रन बनाए, लेकिन मिच मार्श ने नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए इतनी ही गेंदों पर सिर्फ चार रन बनाए। वह सुदर्शन शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं, गुजरात के कप्तान hardik pandya ने कहा, आप उनकी कड़ी मेहनत का फल देख सकते हैं। दो साल में वह फ्रेंचाइजी क्रिकेट में कुछ बड़ा करेगा और उम्मीद है कि भारत के लिए। इस सीजन में अपना पहला मैच खेल रहे एनरिच नार्जे दो से उनतालीस की तेज गति ने गत चैंपियन को कुछ समय के लिए परेशान कर दिया, जब दक्षिण अफ्रीका के तेज गेंदबाज ने दोनों सलामी बल्लेबाजों रिद्धिमान साहा और शुभमन गिल को क्लीन बोल्ड कर दिया और फिर कप्तान hardik pandya ने तेज गेंदबाज खलील को किनारे कर दिया। अहमद के रूप में गुजरात ने बल्लेबाजी पावर प्ले के अंदर तीन विकेट गंवाए। सुदर्शन ने विजय शंकर उनतीस के साथ तिरपन रन जोड़े और फिर डेविड milaer के साथ छप्पन रन जोड़े, जिन्होंने सिर्फ 16 गेंदों में नाबाद 31 रन बनाकर गुजरात को 11 गेंदों में जीत दिलाकर लक्ष्य का पीछा फिर से शुरू कर दिया। इससे पहले दिल्ली के शीर्ष क्रम में लगातार दूसरे गेम में संघर्ष जारी रहा, जिसमें शमी ने लगातार ओवरों में पृथ्वी शॉ और मार्श के शुरुआती विकेट हासिल किए। कप्तान वार्नर ने जोसेफ का बचाव किया जब उन्होंने वेस्ट इंडीज को जल्दी से काटने की कोशिश की, जो हैट्रिक पर था जब उसने Rilee Rossouw को पहले एक और तेज शॉर्ट डिलीवरी के साथ जल्दी किया और वह पॉइंट पर राहुल तेवतिया को डाइविंग करते हुए अच्छी तरह से पकड़ लिया। राशिद ने बीच के ओवरों में तेज लेग ब्रेक और गुगली से रन बटोरे, जिससे सरफराज खान ने सत्रहवें ओवर में लेग स्पिनर के खिलाफ शानदार स्वीप करने से पहले चौंतीस गेंदों में तीस रन बनाए। एक्सर पटेल ने 22 गेंदों में 36 रन बनाकर आखिरी ओवर में शमी के आउट होने से पहले तीन छक्के और दो चौके लगाकर डेथ ओवरों में तेजी लाने की कोशिश की।